हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमश्कार दोस्तो चरहट के हिंदी में आपका फिर एक बहर स्वाकत है दोस्तो इंद्रा एकादशी जो की 5 अक्टूबर 2018 को मनाई जाएगी यह बहुत ही महत्व रखती है आज हमें इसकी महत्व कथा एवन पूजावी दिवत आ रहे हैं तो आई यह जानते हैं भारती मुखञ की इंद्रा एकादशी का महत्व भूत अदिक होता है इससे मनुष्य जाती को मिर्त्य के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है इससे पुर्खो एवं आने वाली वनसुजों तक का उध्धार हो जाता है कब मनाई जाती है इंद्रा एकादशी यह इकादशी आष्व 2018 में इंद्रा एकादशी 5 अक्टूवर के दिन शुक्रुवार के दिन मनाई जा रही है दोस्तो इंद्रानी एकादशी से संबंधित महत्रपूर्ण समय दोस्तो पराना के दिन 12 खत्म होने का समय शाम 4 बच के 40 मिनट एकडशी ति इंद्रा एकडशी व्रत Qthah वा इसकी कहानी क्या है आईए अब हम आपको बताती है सत्यूग की समय की बात है इंद्रशेन नामक राजा हुआ करते थी राजा भगवान विश्नु के परचंड भगते थी एवं पुवास के सभी धार्मिक कार्रे पूरी शर्दशे करते थी उनके नगर में भी इन नियमों का पालन होता था नगर में शुक्ष, शांती एवं उन्निती का कारण शायद सभी का धार्मिक एवं करमठ हो नहीं था इस कारण इंद्रशेन भहुत खुशते एक दिन आकाशे नारदमुनी ने इंद्रशेन के दरवार में कदम रखा उन्हें आता देख इंद्रशेन राजा अपने इस्थान से उठ खड़े हुए और पूरे आधर के साथ उन्होंने नारदमुनी को आशीत किया उनके चर्णों को धोका रिश्बर्च किया उनका इस तरह का सतकार देख नारदमुनी बहुत परसंद हो कुछ देर बाद नारदमुनी ने राजा से पूझा कि आपके जीवन इवं राज्य में सब शकुशलतु है राजा इंद्रशेन ने कहा भगवान विश्णों की किरपा से सब सह कुशल है तब नारदमुनी ने फिर से पूझा आपके राज्य में धार्मिक सस्तंग इवं यग आदी के कारे भी नियमित हो रहे है राजा ने इसमें भी हामी जताई इंद्रशेन ने नारदमुनी से उसके दरवार में आने का कारण पूझा तब नारद मुनी ने कहा कि मैं यमलोग गया था वहां मैंने तुम्हारे पिताजी को दिखा वे बेहत दुखी थे उन्होंने तुम्हारे लिए शंदीशा भीचाए मिर्त्य के उपरां तुने मोक्ष की प्राप्ती नहीं हुई है इसलिए वे चाते हैं तुम उनके लिए कुछ करो उन्होंने बताया कि उनके पूरु जरम में उनसे एका दशी वरत भंग हुआ था इसके कारणे उन्हें मोक्ष नहीं मिला राजा इंदरशेन ने नारद मुनी से पूछा मुझे इसके लिए क्या करना हूगा तब नारद मुनी ने कहा श्राद पक्ष में ही पित्रों को मोक्ष मिलता है इसलिए तुम श्राद पक्ष की एका दशी का वरत करो इस वरत को करने से तुम्हारी कई पुस्तों को मोक्ष की प्राप्ती होगी राजा इंदरशेन ने राद नारद जी से वरत के विधी का विधान पूछा एक इंद्रानी एक अदसी वरत पूजा विधी यह सराथ पक्ष की एक अदसी है इसको करने से मोक्षी प्राप्ती होती है यह वरत अश्विन किष्ण पक्ष की दश्मी तिथी से शुरू हो जाता है दश्मी के दिन प्राता इसनान कर घर में पूजा पाट करके फिर दुफैर में नदी में इसनान करगे तरपन की विधी करें श्राद की विधी के बाद ब्रहमनों को भोजन करवाएं एवं स्वेम भी भोजन करण करें दूसरे दिन एकादशी के दिन सुभा इस्नान करें एवं पूरे दिन के निरहार व्रत का संकल्प करें फिर से श्राद विदी करें एवं ब्रहमणों को भोजन कराएं इसके बाद गाये कवे एवं कुत्यों को आहार जरूर दें अगले दिन पूजा करके ब्रहमणों को भोजन कराएं इवं दक्षिना प्रदान करें पूरे कुटुम्ब के साथ भोजन गरण करें इस प्रकार राजा इंद्रशेन नारज जी के द्वारा बताएगे विदी का अनुसरन किया जिसके परताप से उनके पिता को मोश्की प्रा स्वाम स्री किष्ण ने युदिष्टर से कहा है एवं इनके फल के बारे में भी बताया है तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि इंद्राइका दशी का क्या महत्व है इसकी पूजा वीदी और इसकी कहानी और इवं कथा क्या थी तो हम यूमीदे कि आज की वीडियो को क आन्नावार